नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा 2009 का Solved Paper हल करेंगे, जिसमें हम लोग सामान्य अध्ययन के कुल 30 प्रश्नों को देखेंगे। इसके पहले जो है 2012, 15 और 2017 और 18 में पूछे गए जीआईसी प्रवक्ता के सामान्य अध्ययन के प्रश्नों को जो है हम लोग हल कर चुके हैं। जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से देख सकते हैं और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो को आप लोग लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए जो है शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा 2009 का जो है पेपर है, जिसमें सामान्य अध्ययन के कुल 30 प्रश्न जो है पूछे गए हैं। पहला प्रश्न आपका है, एक जेट इंजन की कार्यप्रणाली निम्न के संरक्षण पर निर्भर करती है। तो आंसर आपको बताना है इसमें क्या हो जाएगा सही इसका। तो यह रेखीय संवेग पर निर्भर करता है। जेट इंजन की कार्यप्रणाली यह रेखीय संवेग संरक्षण पर आधारित है और जेट इंजन यह परिवेश से ऑक्सीजन प्राप्त कर अपने लिए थ्रस्ट प्राप्त करता है। तो सी विकल्प यहाँ आपका सही है। और दूसरा प्रश्न है आपका, ग्रहों की गति के नियम प्रतिपादित किए गए थे किसके द्वारा? तो यह केपलर के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। बी विकल्प सही हो जाएगा। जर्मन गणितज्ञ एवं खगोलविद जॉन केपलर ने किन्हीं दो आकाशीय पिंडों की गति का वर्णन करने के लिए ग्रहों की गति के तीन नियम इन्होंने जो है प्रतिपादित किए थे। तो बी ऑप्शन सही है आपका। और अगला जो क्वेश्चन है, कुष्ठ रोग उत्पन्न किया जाता है, तो यह जीवाणु के द्वारा उत्पन्न किया जाता है, बैक्टीरिया के द्वारा। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। कुष्ठ रोग या जीवाणुओं द्वारा उत्पन्न किया जाता है। यह एक संक्रामक रोग है जो कि माइकोबैक्टीरियम लेप्री तथा माइकोबैक्टीरियम लेप्रोमेटोसिस नामक जीवाणुओं के कारण यह फैलता है। तो ये ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। और अगला जो क्वेश्चन आपका, अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैसीय प्रदूषक कौन सा है? तो वह सल्फर डाइऑक्साइड, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। एस ओ टू औद्योगिक निःसृतों एवं विभिन्न क्रियाओं के माध्यम से जो है उत्पन्न सल्फर डाइऑक्साइड जिसको ये एस ओ टू कहते हैं और नाइट्रस ऑक्साइड यानी कि एन टू ओ गैसें यह वायुमंडल में पहुंचकर ऑक्सीजन एवं बादल के जल के साथ रासायनिक अभिक्रिया कर क्रमशः सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल बनाकर वर्षा के साथ पृथ्वी पर गिरती हैं। इसे अम्लीय वर्षा यानी कि एसिड रेन कहा जाता है। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैसीय प्रदूषक जो है वह सल्फर डाइऑक्साइड है। और अगला जो क्वेश्चन आपका, हमारे शरीर में आनुवांशिकता की इकाई को कहते हैं, तो यह जीन कहलाता है। सी विकल्प सही हो जाएगा आपका। ग्रेगर जॉन मेंडल को आनुवांशिकता का पिता कहा जाता है। याद रखिएगा, आनुवांशिकता का पिता यदि पूछा जाए तो ग्रेगर जॉन मेंडल को कहा जाता है।
और क्रोमोसोम्स पर स्थित डीएनए की बनी ऐसी प्रतिसूक्ष्म संरचनाएं जो कि आनुवांशिक लक्षणों का धारण एवं उनका एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरण करती हैं, जीन कहलाती हैं। जीन या जीवों के शरीर में आनुवांशिकता की मूलभूत इकाई होता है। तो ये सॉरी सी विकल्प से हो जाएगा। यहाँ पूछा गया हमारे शरीर में आनुवांशिकता की इकाई को क्या कहते हैं, तो वह जीन कहलाता है। और छठवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किस पाकिस्तानी नागरिक को भारत सरकार द्वारा भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? तो यह है खान अब्दुल गफ्फार खान, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। भारत रत्न पुरस्कार की स्थापना याद रखिएगा ये 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को की गई थी। और उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में लाल कुर्ती आंदोलन चलाने वाले, इसे जो है खुदाई खिदमतगार खुदाई खिदमतगार दल के संस्थापक भी थे खान अब्दुल गफ्फार खान को उन्नीस सौ सतासी में, इनको उन्नीस सौ सतासी में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। और यह सम्मान प्राप्त करने वाले वे पहले गैर भारतीय नागरिक भी थे। और कहाँ के नागरिक थे? तो पाकिस्तान के। ये ऑप्शन सही है आपका यहाँ। और अगला जो क्वेश्चन आपका, अष्टाध्यायी लिखी गई थी किसके द्वारा? तो यह पाणिनि के द्वारा लिखा गया है। बी विकल्प सही हो जाएगा आपका। अष्टाध्यायी व्याकरणाचार्य पाणिनि द्वारा लिखी गई, ये नंद शासक महापद्मनंद के मित्र थे, तो बी विकल्प सही है यहाँ। और आठवां प्रश्न आपका, पुराणों की संख्या आपको बतानी है कितनी है? तो पुराणों की संख्या अट्ठारह है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। आप नीचे जो है देख सकते हैं, पुराणों की रचना लोमहर्ष ऋषि तथा उनके पुत्र उग्रश्रवा द्वारा की गई थी। और पुराणों की संख्या कितना है? तो अट्ठारह है। अट्ठारह पुराण आप देख सकते हैं कौन कौन से हैं। पहला जो है मत्स्य पुराण है, दूसरा है मार्कंडेय पुराण, तीसरा भविष्य, चौथा है भागवत पुराण, पांचवा है ब्रह्मांड, और छठवां जो है ब्रह्म वैवर्त पुराण, सातवां है ब्रह्म पुराण और आठवां वामन, उसके बाद नौवां जो है वराह है, दसवां है विष्णु पुराण, ग्यारहवां है वायु पुराण, बारहवां अग्नि, तेरह है आपका नारद, चौदह पद्म पुराण और पंद्रह लिंग पुराण, सोलह है गरुड़ पुराण और सत्रह है कूर्म पुराण और अठारहवां जो पुराण है वह स्कंद पुराण। तो कुल कितने पुराण हैं? अठारह पुराण हैं। अगला जो क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट ने अंग्रेजों को बंगाल में शुल्क मुक्त व्यापार की सुविधा प्रदान की थी? तो यह फर्रुखसियर के द्वारा प्रदान किया गया था। डी विकल्प सही हो जाएगा। मुगल शासक फर्रुखसियर द्वारा सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में एक फरमान जारी किया गया जिसमें अंग्रेजों को तीन हजार रुपये, कितना? तीन हजार रुपये वार्षिक कर देकर बंगाल में बिना अतिरिक्त चुंगी दिए व्यापार करने की सुविधा प्रदान की गई थी। तो याद रखिएगा शासक का नाम फर्रुखसियर। और अगला जो क्वेश्चन है आपका, शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ स्थित है?
तो यह दिल्ली में स्थित है। सी विकल्प सही हो जाएगा। चिश्ती सिलसिले से संबंधित गुरु बाबा फरीदुद्दीन गज सकर, जिन्हें बाबा फरीद के नाम से जाना जाता था, के दो प्रमुख शिष्य थे हजरत निजामुद्दीन औलिया पहले थे हजरत निजामुद्दीन औलिया और हजरत अलाउद्दीन साबिर, दो शिष्य थे उनके। एक जो है थे हजरत निजामुद्दीन औलिया और दूसरे जो थे हजरत अलाउद्दीन साबिर। तो शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह दिल्ली में स्थित है, जो कि तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में इन्हें मरणोपरांत गियासपुर, जो कि दिल्ली के पास है, वहाँ इनको दफनाया गया था। तो सी विकल्प सही हो जाएगा आपका। पूछा गया है शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ स्थित है, तो दिल्ली में है। अगला जो क्वेश्चन आपका, पूर्ण स्वराज्य की घोषणा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में हुई थी, तो यह लाहौर अधिवेशन में किया गया था। बी विकल्प सही हो जाएगा। कांग्रेस का ऐतिहासिक लाहौर अधिवेशन दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी और इसी अधिवेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा पूर्ण स्वराज्य के लक्ष्य की घोषणा की गई थी। तो यह आपका उन्नीस सौ उनतीस सन याद रखिएगा, लाहौर अधिवेशन। और अगला जो क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। पहला है असहयोग आंदोलन, दूसरा है जलियांवाला बाग हत्याकांड, तीसरा है गांधी का चंपारण सत्याग्रह, चौथा है सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो कूट के माध्यम से बताना है आपको कौन सा विकल्प सही हो जाएगा और इसे जो है आपको काल क्रम के अनुसार जो है दर्शाना है। तो सबसे पहला है आपका असहयोग आंदोलन, तो यह कब घटित हुआ था? आपका एक अगस्त 1920 से यह शुरू हुआ था। एक अगस्त 1920 से असहयोग आंदोलन आपका प्रारंभ हुआ था। दूसरा जो है जलियांवाला बाग हत्याकांड, तो आपको पता होगा ये तेरह अप्रैल तेरह अप्रैल 1919 को जो है जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। तीसरा है गांधी का चंपारण सत्याग्रह 1917 में हुआ था और सविनय अवज्ञा आंदोलन ये आपका 6 अप्रैल 1930 से प्रारंभ हुआ था। तो ये जो है आपका अप्रैल 1930 से जो है प्रारंभ हुआ था। कालक्रम के अनुसार देखा जाए तो सबसे पहले हो जाएगा गांधी का चंपारण सत्याग्रह, यानी कि तीसरा, सबसे पहले जो है तीसरा हो जाएगा। उसके बाद हो जाएगा आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड यानी कि दूसरा, और उसके बाद हो जाएगा असहयोग आंदोलन 1920 में एक, और सबसे लास्ट में हो जाएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन, ये आपका अप्रैल 1930 से प्रारंभ हुआ था। तो चार, तीन दो एक चार जिस ऑप्शन में होगा वह सही हो जाएगा। तो तीन दो एक चार आप देख सकते हैं सी विकल्प सही है यहाँ। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय रा, भारतीय राष्ट्रवाद ब्रिटिश राज का शिशु था, यह कथन किसका है? तो यह कथन जो है आर कोपलैंड का है, बी विकल्प सही हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रवाद ब्रिटिश राज का शिशु था, यह कथन किसके द्वारा दिया गया था? तो यह कोपलैंड के द्वारा दिया गया था, तो बी विकल्प सही हो जाएगा।
और अगला जो क्वेश्चन है आपका, भारतीय उपनिवेश के लिए प्रभुसत्ता संपन्न संविधान सभा के प्रथम अध्यक्ष थे, तो वह थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। सी विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। 9 दिसंबर 1946 को, 9 दिसंबर 1946 को दिल्ली में संविधान सभा की बैठक आरंभ हुई और सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। और 11 दिसंबर 1946 को सभा ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अपना अस्थायी अध्यक्ष चुन लिया। चूँकि भारतीय स्वतंत्रता स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के द्वारा संविधान सभा भारतीय भारतीय अधिराज्य के लिए संप्रभु संविधान सभा घोषित की गई और तत्कालीन अध्यक्ष जो है वह राजेंद्र प्रसाद थे। तो सी विकल्प आपका यहाँ सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है अब आपका, मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान का प्रस्ताव पारित किया गया था कब? तो यह पारित किया गया था आपका मार्च 1940 में। सी विकल्प सही हो जाएगा। मुस्लिम लीग का लाहौर अधिवेशन ये आपका 22 से लेकर के 24 मार्च 1940 को हुआ था, जिसकी अध्यक्षता मोहम्मद अली जिन्ना ने की थी और इसी अधिवेशन में पाकिस्तान का प्रस्ताव पास किया गया, जिसके तहत भारत का विभाजन कर एक पृथक मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की मांग की गई थी। तो याद रखिएगा, यहाँ मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान का प्रस्ताव कब पारित किया गया था? तो मार्च 1940 में। अगला क्वेश्चन है अब आपका, निम्नलिखित में से किस अधिकार को बी आर अंबेडकर द्वारा संविधान का दिल एवं आत्मा कहा गया था? तो चार ऑप्शन दिया गया है, आप देख सकते हैं ऑप्शन यहाँ। तो यहाँ जो सही हो जाएगा डी विकल्प सही हो जाएगा, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद बत्तीस याद रखिएगा, अर्थात संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान की आत्मा कहा गया है। उनका कथन है एक कि यदि मुझसे पूछा जाए कि संविधान में कौन सा विशेष अनुच्छेद सबसे महत्वपूर्ण है जिसके बिना यह संविधान शून्य हो जाएगा, तो मैं इसके सिवाय किसी दूसरे अनुच्छेद का नाम नहीं लूँगा। यह संविधान की आत्मा है। यह जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा कहा गया था। तो डी विकल्प सही हो जाएगा, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। और किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद बत्तीस में है ये। अगला जो क्वेश्चन है वो आपका, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में उसके संशोधन की प्रक्रिया दी गई है? तो यह दिया गया है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में। सी विकल्प सही हो जाएगा। भारतीय संविधान के भाग बीस, भाग याद रखिएगा, भाग बीस के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संसद को संविधान एवं इसकी व्यवस्था में संशोधन की शक्ति प्रदान की गई है और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ तीन प्रकार के संशोधनों की व्यवस्था करता है। पहला जो है संसद के साधारण बहुमत से, दूसरा संसद के दो तिहाई बहुमत से और तीसरा राज्य के विधानमंडल की स्वीकृति से। तो ये अनुच्छेद याद रखिएगा, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ यह संविधान संशोधन से संबंधित है। और अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत सर्वोच्च न्यायालय भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की सुरक्षा करता है?
तो यह अनुच्छेद 32, डी विकल्प सही हो जाएगा। अनुच्छेद 32 के तहत सर्वोच्च न्यायालय तथा अनुच्छेद 226, ये भी याद रखिएगा, अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालय मौलिक अधिकारों के उल्लंघन की स्थिति में उपचार प्रदान करते हैं। तो यहाँ जो है पूछा गया है आपसे सर्वोच्च न्यायालय, तो अनुच्छेद 32 हो जाएगा। यदि यही उच्च न्यायालय पूछा जाता तो आपका हो जाता है अनुच्छेद 226। और अगला जो प्रश्न है अब, भारत का राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात की घोषणा कर सकता है यदि खतरा है, पहला बाहरी आक्रमण का, दूसरा आंतरिक अशांति का, तीसरा सशस्त्र विद्रोह का, चौथा सांप्रदायिक संघर्ष का। तो अधोलिखित कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ जो सही हो जाएगा आपका, आप देख सकते हैं, यानी कि पहला सही हो जाएगा यहाँ बाहरी आक्रमण का और सशस्त्र विद्रोह का। भारत का राष्ट्रपति जो है राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा तभी कर सकता है जब बाहरी आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह हो, यानी कि पहला और तीसरा ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा डी विकल्प से हो जाएगा एक और तीन। संविधान के भाग 18, याद रखिएगा भाग 18 में अनुच्छेद तीन सौ बावन और अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 तक आपातकालीन उपबंध जो है दिए गए हैं और भारत का राष्ट्रपति अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है यदि युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह की स्थिति या उसका खतरा उत्पन्न हो। 1978 के चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा आंतरिक अशांति शब्द को सशस्त्र विद्रोह शब्द से जो है विस्थापित, यानी कि उसका संशोधन कर दिया गया था, हटा दिया गया था। पहले कौन सा शब्द था? तो आंतरिक अशांति था, अब उसे जो है बदलकर सशस्त्र विद्रोह कर दिया गया है। तो यह आपका चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में किया गया था। यहाँ जो आपका सही है डी विकल्प से है एक और तीन। और अगला जो क्वेश्चन है अब आपका, निम्नलिखित में से कौन सा नीति निदेशक तत्व है? तो यह है आपका समान आचार संहिता। नीति निदेशक तत्व के अंतर्गत समान आचार संहिता जो कि आपका अनुच्छेद 44 में दिया गया है, जबकि प्रेस की स्वतंत्रता ये आपका अनुच्छेद 19, अनुच्छेद उन्नीस एक ए में दिया गया है और धर्म की स्वतंत्रता ये आपका अनुच्छेद 25 से लेके 28 में दिया गया है और विधि के समक्ष समानता ये आपका अनुच्छेद 14 में मूल अधिकारों के अंतर्गत ये आता है। तो ये विकल्प यहाँ सही है, कौन सा नीति निदेशक तत्व के अंतर्गत है? तो यह आपका समान आचार संहिता जो कि अनुच्छेद 44 में दिया गया है। और अगला जो प्रश्न है अब, टर्की का कौन सा नगर पश्चिम का द्वार है? तो यह है इस्तांबुल, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। टर्की का नगर इस्तांबुल यह पश्चिम का द्वार कहा जाता है। इसे सात पहाड़ियों के शहर के नाम से भी जाना जाता है और इस्तांबुल का विस्तार यूरोप और एशिया, यूरोप और एशिया दोनों महाद्वीपों में है, याद रखिएगा। तो डी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। और अगला जो क्वेश्चन है आपका, फाकलैंड धारा प्रवाहित होती है।
तो यह अर्जेंटीना के पूर्वी तट के सहारे प्रवाहित होती है। सी विकल्प सही हो जाएगा यह। दक्षिण अमेरिका के पूर्वी तट के सहारे फाकलैंड धारा दक्षिण की ओर से आती है और यह दक्षिणी अटलांटिक महासागर में चलने वाली ठंडी जलधारा है। ब्राजील धारा और फाकलैंड धारा का मिलन अर्जेंटीना के तट पर होता है, अतः अर्जेंटीना के पूर्वी तट के सहारे फाकलैंड धारा प्रवाहित होती है। तो सी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। और अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? तो यहाँ जो है एक तरफ देश दिया गया है, दूसरी तरफ राजधानी, कौन सा सुमेलित है ये आपको बताना है। तो सबसे पहला दिया गया साइप्रस। साइप्रस की राजधानी जो है बगदाद नहीं है, कौन सा है? निकोसिया। याद रखिएगा साइप्रस की राजधानी है निकोसिया। तो ये आपका जो है सुमेलित नहीं है। बी जो दिया गया है लेबनान की राजधानी बेरूत, तो ये बिल्कुल आपका सही है। लेबनान की राजधानी कौन सा है? बेरूत है, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ये सुमेलित है। और सी है टर्की, टर्की की राजधानी दिया गया अश्गाबात, तो ये आपका गलत है। टर्की की राजधानी है अंकारा, कहाँ है? अंकारा। और यूक्रेन की राजधानी दिया गया है अकमोला, गलत है। यूक्रेन की राजधानी है कीव। तो आपसे पूछा गया है यहाँ कौन सा सुमेलित है, तो बी ऑप्शन सुमेलित है, बाकी जो है सुमेलित नहीं है। और अगला जो क्वेश्चन है आपका, बोस्पोरस जलसंधि जोड़ती है किसको पूछा गया है। तो यह काला सागर एवं मरमारा सागर को जोड़ती है बोस्पोरस जलसंधि, डी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। और यहाँ जो दिया गया है ए ऑप्शन में काला सागर और एजियन सागर, तो याद रखिएगा काला सागर और एजियन सागर को कर्च जल संधि, कौन सी? कर्च जल संधि जोड़ती है। और एड्रियाटिक सागर और भूमध्य सागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो यह है आपका ओट्रांटो जल संधि, ओट्रांटो जल संधि ये आपका एड्रियाटिक सागर को भूमध्य सागर से जोड़ती है। तो ये दोनों जो है याद रखिएगा आप। यहाँ जो पूछा गया आपसे बोस्पोरस जल संधि, तो यह काला सागर एवं मरमारा सागर को जोड़ती है। अगला जो प्रश्न है आपका, विश्व में पेट्रोलियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है पूछा गया है। तो यह उस समय जो है इसमें उस समय का डेटा पूछा गया था, तो उस समय जो है आंसर आपका सऊदी अरब था। यदि वर्तमान में देखा जाएगा, यानी कि आपका इंडियन मिनरल ईयर बुक जो लेटेस्ट डाटा है उसके अनुसार देखा जाए तो सब सर्वाधिक पेट्रोलियम उत्पादक जो चार देश हैं उसमें टॉप पर है आपका यूएसए, उसके बाद है आपका सऊदी अरब दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर पर है आपका रसिया और चौथे नंबर पर है आपका ईरान। तो इसमें जो है आपका यूएसए ऑप्शन में जो है नहीं है, तो उस समय आपका सऊदी अरब यानी कि सी विकल्प सही था। लेकिन अभी इस समय यदि पूछा जाए प्रश्न विश्व में पेट्रोलियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है, तो वह यूएसए, याद रखिएगा। और अगला जो क्वेश्चन है वो आपका, भारत ने अपना सौवां क्रिकेट टेस्ट मैच खेला था किसके साथ?
तो यहाँ जो है आपका भारत ने अपना सौवां अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट इंग्लैंड के विरुद्ध खेला था, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है। किसके विरुद्ध? तो इंग्लैंड के विरुद्ध भारत ने अपना सौवां अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट खेला था। कब? उन्नीस सौ सड़सठ में, 1967 में, जिसमें उसे 132 रनों से हार का सामना करना पड़ा था। और हालांकि भारत को जो है टेस्ट क्रिकेट इतिहास में अपनी सौवीं जीत, यदि प्रश्न इस तरह पूछा जाता है सौवीं जीत किस देश के विरुद्ध जो है मिला था, तो सौवीं जीत श्रीलंका के विरुद्ध जो है मिला था। तो यहाँ डी ऑप्शन सही हो जाता आपका। लेकिन यहाँ प्रश्न जो पूछा गया है, भारत ने अपना सौवां क्रिकेट टेस्ट मैच खेला था तो वह इंग्लैंड के विरुद्ध खेला था, कब? उन्नीस सौ सड़सठ में। तो यहाँ जो है देखा जाए तो कोई भी ऑप्शन आपका सही नहीं होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है अब आपका, दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2007 दिया गया है किसको? तो ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था उस समय का। तो 2007 में दादा साहब फाल्के पुरस्कार जिसे दिया गया था वह मन्ना डे को दिया गया था, सी विकल्प सही था। लेकिन वर्तमान में देखा जाए तो पिछली बार 2019 में अभी तक का लेटेस्ट जो है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया गया है। क्रम से देखा जाए तो छाछठवां छाछठवां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है जो कि अमिताभ बच्चन को दिया गया है, अमिताभ बच्चन को यह दिया गया है। और अभी जो है आप दादा साहेब फाल्के आइकन अवार्ड 2020, ये याद रखिएगा आइकन अवार्ड है, दादा साहेब फाल्के आइकन अवार्ड 2020 ये आपका दिया गया है अनंगसा विश्वास को, अनंगसा विश्वास को दिया गया है। नाम याद रखिएगा इनका, अनंगसा विश्वास को ये दिया गया है। तो यह है आपका दादा साहेब फाल्के आइकन अवार्ड 2020। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार जो है 2019 में अभी तक का जो लेटेस्ट है वह अमिताभ बच्चन को दिया गया है, क्रम से है वह छाछठवां, याद रखिएगा। और अगला जो क्वेश्चन है वो आपका, सितंबर 2009 में सुनामी द्वारा सैकड़ों लोगों की मृत्यु हुई थी, कहाँ पर आया था ये पूछा गया है आपसे। तो करंट अफेयर्स का ये भी जो है प्रश्न था उस समय का, सामोआ द्वीप में जो है ये आया था, सी विकल्प सही था वहाँ। तो 29 सितंबर 2009 को जो है दक्षिणी प्रशांत महासागर में भयंकर सुनामी आई थी, जिसमें सामोआ द्वीप तथा टोंगा अत्यधिक जो है प्रभावित हुए थे। तो दो द्वीप सर्वाधिक प्रभावित हुए थे, सामोआ और टोंगा द्वीप प्रभावित हुए थे। और अगला जो प्रश्न जो है पूछा गया था, डूरंड कप 2009 का विजेता, तो उस समय जो है चर्चिल ब्रदर्स था 2009 का डूरंड कप का विजेता। लेकिन वर्तमान में जो है 2019 वर्तमान डेटा में जो सबसे लेटेस्ट है 2019 का डूरंड कप विजेता गोकुलम केरल, याद रखिए गोकुलम केरल 2019 विजेता रहा है डूरंड कप 2019 का।
और अंतिम प्रश्न जो पूछा गया था आपसे, अंटार्कटिक में भारत द्वारा निर्माणाधीन नए शोध स्टेशन का नाम क्या है? तो यह था भारती, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। भारती की स्थापना जो हुआ था मार्च 2012 में, मार्च 2012 में स्थापना हुआ था। दक्षिण गंगोत्री ये ऑप्शन दिया गया। तो भारत ने दिसंबर उन्नीस सौ तिरासी में 1983 में अंटार्कटिक महाद्वीप पर भू संरचना, मौसम, पर्यावरण, जीवाश्म, खनिज और आदि के परीक्षण हेतु एक अस्थायी मानवयुक्त केंद्र दक्षिण गंगोत्री नाम से जो है स्थापित किया गया था। सन याद रखिएगा उन्नीस सौ तिरासी। और मैत्री या मैत्री की स्थापना जो हुआ था ये आपका 1988 में। तो सबसे लेटेस्ट में जो है भारती की स्थापना की गई थी। वर्तमान में मैत्री और भारती अनुसंधान केंद्र ही जो है वह सेवा में है, दोनों जो है वर्तमान में सेवा में है। दक्षिण गंगोत्री जो है यह सेवा में नहीं है। तो दोस्तों जो है ये था आपका उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा 2009 में पूछे गए जीएस के कुल 30 प्रश्न। इसके पहले जो है 2012, 2015, 17 और 2018 जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा में पूछे गए जीएस के प्रश्नों को जो हम लोग हल कर चुके हैं। जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा, वहां से देख सकते हैं। तो वीडियो को आप लोग लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और दोस्तों जो आपको बता दें कि आप यूपी के किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी से जुड़ के जो है आप तैयारी कर सकते हैं। यदि आप जो है सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको जो है डेली लाइव क्लासेस मिलेंगे, लाइव टेस्ट होगा, क्यूजेज होगा, स्ट्रक्चर कोर्सेज आपको अवेलेबल हैं, अनलिमिटेड एक्सेस होगा, यानी कि आप एक बार सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आप किसी भी कोर्स का जो है वीडियो आप देख सकते हैं और आप अपनी पसंद के सभी शिक्षकों के साथ मोबाइल में किसी भी समय और किसी भी जगह आप आसानी से पढ़ सकते हैं। और क्लास के बाद जो है आपको क्लास नोट्स अवेलेबल कराए जाते हैं और कोर्सेज जो अवेलेबल हैं यूपीपीएससी के रिकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। तो इसमें आपको यूपीपीसीएस का new foundation batch start every Wednesday by top UPPCS educators, यानी कि आपको प्रत्येक बुधवार को यूपीपीसीएस का फाउंडेशन बैच स्टार्ट होता है, जिसमें आपको यूपीपीसीएस के टॉप एजुकेटर्स द्वारा पढ़ाया जाएगा। यूपीएसआई बैच है, बीईओ है, आरओ एआरओ, लेखपाल है, UP jail warder, TGT PGT है और many more UP state exam courses to be added soon. और आपको बता दें कि आर ओ आर ओ का जो फाउंडेशन कोर्स है ये 21 दिसंबर से स्टार्ट हो गया है। तो जो लोग इस बैच से जुड़ना चाहते हैं आप जुड़ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया गया, वहाँ से जो है आप देख सकते हैं। और आपका UP triple S C lower का फाउंडेशन बैच कोर्स 2021 ये 23 दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है। तो जो लोग इस बैच से जुड़ना चाहते हैं आप जुड़ सकते हैं। नीचे नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है। और UPPSC foundation English medium के लिए जो है बैच स्टार्ट हो रहा है 26 दिसंबर से। तो जो लोग इंग्लिश मीडियम में जो है पढ़ना चाहते हैं आप जुड़ सकते हैं इस बैच से। नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक दे दिया गया है, वहाँ से आप जो है जाके देख सकते हैं। और इसमें आपको टॉप एजुकेटर्स द्वारा जो है यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एस सी के एग्जाम की जो है तैयारी कराई जाती है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे टॉप एजुकेटर्स द्वारा आपको तैयारी करवाया जाएगा।
और यहाँ जो है आप देख सकते हैं कि यदि आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो वन मंथ का सब्सक्रिप्शन आपको चौदह सौ रुपये पड़ेगा। यदि आप हमारे रेफरल कोड यूज नहीं करेंगे तो चौदह सौ रुपये देना होगा। यदि आप रेफरल कोड यूज करते हैं हमारा, आप देख सकते हैं यहाँ पे Examlearner, तो आपको टेन परसेंट का जो है वहाँ पे डिस्काउंट दिया जाएगा। यानी वन मंथ का चौदह सौ रुपये पड़ रहा है, यदि रेफरल कोड यूज करते हैं तो आपको बारह सौ साठ रुपये देना होगा। थ्री मंथ का पैंतीस सौ रुपये फीस है, रेफरल कोड यूज करेंगे तो इकतीस सौ पचास रुपये पड़ेगा। सिक्स मंथ का छप्पन सौ रुपये है, आप रेफरल कोड यूज करेंगे तो आपको पाँच हज़ार चालीस देना है। एक साल का यानी कि बारह मंथ का सात हज़ार रुपये है, रेफरल कोड यूज करते हैं तो आपको तिरसठ सौ रुपये ही देना है। चौबीस मंथ यानी कि दो साल का यदि आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको जो है चौरासी सौ रुपये फीस है, यानी कि रेफरल कोड यूज करने के बाद ये आपको पचहत्तर सौ साठ रुपये में जो है ये कोर्स आपको मिल जाएगा। तो ये कोड जो है आप ज़रूर यूज कीजिएगा Examlearner, जिससे आपको जो है टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके लिए सबसे पहले आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना होगा, उसके बाद आप जो है सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं।